हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों ये polity का PRACTICE SET 10 है और आपको जैसा कि पता है ईयरली PDF जो है वो आ गई है, जिसमें सितंबर से लेके अभी तक के सारे करंट अफेयर्स अपडेटेड हैं और वो एक PDF के रूप में है। अभी फ़िलहाल हिंदी भाषा में ही उसे पब्लिश किया गया है, तो अगर आप हिंदी भाषी हैं तो उसे ख़रीद सकते हैं। काफ़ी सरल भाषा में, ईजी लैंग्वेज में है और आप उसे बहुत ही कम टाइम में रिवीजन करके अपने स्कोर बढ़ा सकते हैं। टॉप मोस्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है हर महीने के उसमें इंक्लूड किए गए हैं। मैंने करंट अफेयर्स में आज उसकी एक झलक दिखाई भी है, आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, फर्स्ट जनरल इलेक्शन ये कब हुआ था? तो ये हुआ था 1952 में। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, 1952 में जब जनरल इलेक्शन हुआ था, लेकिन इससे रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन जो है उसकी बहुत बार डिमांड आती है और पूछी जाती है। इलेक्शन हुआ था फाइनल उन्नीस सौ बावन में, लेकिन इलेक्शन शुरू हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, प्रथम चुनाव आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो सुकुमार सेन का आप नाम जानते होंगे। ठीक है, और दूसरी चीज़ है कि चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 24 जनवरी 1950 में चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट चीज़ जो याद रखिएगा। देखिए चुनाव आयोग से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट और भी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि चुनाव आयोग किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो आर्टिकल 324, 329, ये आर्टिकल किसके लिए है? 324 से 329 ये चुनाव आयोग के लिए है। अभी फ़िलहाल कितने चुनाव आयुक्त होते हैं? तो 3 चुनाव आयुक्त होते हैं। पहले 1989 तक एक चुनाव आयुक्त हुआ करते थे। 1989 में ये 3 चुनाव आयुक्त का सिस्टम लाया गया राष्ट्रपति के द्वारा। और आपको एक चीज़ बता दूं, चुनाव आयोग जो आयुक्त होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो उनकी नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। उसे हटाना भी पॉसिबल है इम्पीचमेंट प्रोसेस, जो महाभियोग प्रोसेस है उसके द्वारा। एक चीज़ और मैं बता दूं, ये मैं पढ़ा चुका हूं सारे इससे डिटेल इन्फॉर्मेशन, इसके अलावा भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है, सब तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन मैं डिस्क्रिप्शन में polity के प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाएंगे और आराम से जितने भी polity के इंपॉर्टेंट वीडियो हैं वो देखेंगे, क्योंकि वो सब एग्जाम ओरिएंटेड हैं, एग्जाम में उन्हीं सबसे सवाल आते हैं। तो बेसिक कॉन्सेप्चुअल है, कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा आपका, तो एग्जाम में सवाल नहीं छूटेंगे। और चूँकि इलेक्शन हुआ है इसलिए इलेक्शन कमीशन जरूरी है। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? लोकसभा स्पीकर रिजाइन टू लोकसभा उपाध्यक्ष, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या राज्यसभा के सभापति को। हर क्वेश्चन के लिए आपको 2 से 3 सेकंड का टाइम दिया जाएगा। तो बताइए, लोकसभा स्पीकर जो है अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? स्पीकर को। तो वाइस स्पीकर होंगे और स्पीकर एक दूसरे को त्यागपत्र अपना देते हैं। लोकसभा स्पीकर का चुनाव कैसे होता है? तो स्पीकर जो होते हैं वो अपने सदस्यों के द्वारा, जो भी लोकसभा के सदस्य होंगे उनके द्वारा चुने जाते हैं सर्वसम्मति से। ठीक है, और एक होता है pro tem speaker. Pro tem speaker के बारे में आप क्या जानते हैं? तो जब तक मेन स्पीकर का चुनाव नहीं हो जाता है तब तक एक प्रो टेम स्पीकर का सिलेक्शन किया जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है। इस बार भी सेकेंड मोदी गवर्नमेंट में ये किया गया था। और इस बार लोकसभा के स्पीकर कौन है? श्री ओम बिरला, जो कि कहाँ से सांसद हैं? तो कोटा से सांसद हैं। तो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो अलग से मैं फैक्ट्स बताता हूँ वो सारे आपके क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं और मैं ये गारंटी देता हूँ कि 200 से 300 अलग से एक्स्ट्रा फैक्ट्स जीएस के मैं जरूर रिवीजन करा दूंगा। तो आपके कुल मिला के जितने टाइम बच जाएंगे मैं बता दूं 5 घंटे बच जाएंगे, इतने सारे फैक्ट्स मैं बता देता हूं, ठीक है, क्योंकि सब फैक्ट्स को रिवीजन करना इतने कम समय में बहुत ही मुश्किल होता है। तो वीडियो को लाइक कर दो दोस्तों, फिर आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा। तो ऑप्शन देखिए, G V Vasudev, Shankar Kurup, T Lakshmi, G V Mavalankar. तो ये थे जी वी मावलंकर, ये लोकसभा के प्रथम स्पीकर हैं, ठीक है। और ये जो थे जी वी मावलंकर, ये बहुत ही एक प्रतिभावान और लॉ के एक तरीके से बहुत अच्छे जानकार थे, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट है, लोकसभा के सदस्यों की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? देखिए इस, इस सवाल पे ज़रा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज करके गलती कर दोगे। ऐसे सवाल चूंकि आप में ये पूछा गया है इसलिए मैं बता रहा हूँ। Maximum number of members of Lok Sabha, जो लोकसभा में सदस्य होते हैं उनकी मैक्सिमम नंबर कितनी हो सकती है? 550, 552, 545, 530। तो ये हो सकता है कितना? ये होता है 552, जिसमें से इस बार से एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को निकाल दिया जाएगा। दोस्तों एक चीज़ मैं कहूँगा, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी पे जब मैंने वीडियो 104वां अमेंडमेंट एक्ट बताया था उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वो न्यूज़ में है, अभी जो है पार्लियामेंट से पास हो चुका है और द-, राज्यों के पास जा चुका है, तो इससे सवाल ज़रूर आएगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखते हैं। आपको ये कैलकुलेशन याद रखना है, 530 प्लस 20 प्लस 2। अब ये क्या है? 530 जो है राज्यों से लोकसभा के सदस्य चुने जाते हैं, 20 जो है यूनियन टेरिटरी मतलब संघ शासित प्रदेश से, और 2 जो है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। तो आपको क्या ये आंकड़ा याद रखना है, 530 प्लस 20 प्लस 2। इससे ये प्रूफ होता है कि 530 सदस्य चुने जाते हैं राज्यों से, ठीक है, 20 इससे। अब आपको ध्यान क्या रखना है अभी, लेकिन मैक्सिमम नंबर का ये है, अभी 545 सदस्य ही प्रेजेंट में लोकसभा में हैं। क्यों? अब इसका भी रीजन जानिए। आप जानते हैं कि पाकिस्तान प्रशासित कश्मीर जो है ये हमारा कश्मीर है, और ये जो इलाका है ये पाकिस्तान ने कैप्चर करके रखा है पीओके, तो वहाँ के कुछ मेंबर जो हैं वो इलेक्ट तो हो नहीं पाते हैं, इसलिए ये सीट खाली छोड़ी गई है। तो जिस दिन ये हमारा होगा, और पक्का हमारा ही होगा, क्योंकि हमारे जो लीडरशिप है वो बहुत ही मजबूत है, तो ये इलेक्शन इस पर एक ना एक दिन होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो को लाइक कर दो। लोकसभा में एंग्लो इंडियन के बारे में किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। और अगर आपने वो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी वाला 104 अमेंडमेंट वाला वीडियो देखा होगा, polity के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जरूर देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मैं दे दूंगा polity के प्लेलिस्ट का। तो वहाँ ये आपको मैंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया था, ट्रिक से बताया था कि क्या ट्रिक है, अभी भी मैं बताऊंगा थोड़ा सा। लोकसभा में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के बारे में आर्टिकल 330, 331, 332, 333, ऐसे ही ऑप्शन भी रहते हैं कंफ्यूज करने के लिए। तो ये जो है इसका राइट आंसर होगा आर्टिकल 331। मैंने क्या बताया था, 31 33 जो है, 31 रहेगा लोकसभा में और 33 रहेगा राज्य विधानसभा में। और एस सी एस टी के भी रिजर्वेशन का एक्सटेंशन हुआ है तो वो मैंने क्या बताया था, 30 32। तो अगर आपने ये ट्रिक देखा होगा तो आप कभी नहीं भूलोगे, आप हमेशा एग्जाम में अच्छे रैंक लेके आओगे। दोस्तों ये है मेरी फेसबुक आईडी, आप चैनल पे अगर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। और ये हमारा दूसरा एक चैनल है ONEDAYEXAMPOINT, जो भी polity के वीडियो इस, अ, यहाँ अवेलेबल नहीं है वो आप उस चैनल पे ONEDAYEXAMPOINT के प्लेलिस्ट में जाएंगे polity के, तो सारे स्पेशल करंट अफेयर्स और प्लेलिस्ट वहाँ polity के वीडियोस मिल जाएंगे जो आपने इस पर नहीं पढ़े हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और उस पर करंट अफेयर्स जो है इससे पहले आता है, तो अगर आप पहले अपडेटेड रहना चाहते हैं तो वहाँ देख सकते हैं। राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन के आरक्षण की बात की गई है किस अनुच्छेद में, Anglo Indian in the state assembly. मैं इसका आंसर अभी दे चुका हूँ, तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है एस सी एस टी के रिजर्वेशन की व्यवस्था लोकसभा के किस अनुच्छेद द्वारा की गई है। चूंकि ये न्यूज़ में है तो मेरा पूरा दावा है कि ये आपके एग्जाम में आएगा, तो मेरा कर्तव्य है कि मैं आपको इसे अच्छी तरीके से याद करा दूं। तो मैंने क्या कहा था, 30 32 जो है एस सी एस टी से रिलेटेड है, 30 जो है लोकसभा में एस सी एस टी का रिजर्वेशन, तो ये हो जाएगा आर्टिकल 330। और इसका भी आंसर मैं बता ही देता हूँ क्यों आप लोग परेशान होंगे। स्टेट असेंबली में आर्टिकल 333 का वर्णन है, ठीक है, अनुच्छेद 333। किस एक्ट के तहत गवर्नर जनरल का पद को वायसराय में बदल दिए गए? अब इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से समझिए। मैंने दो पार्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट या ऐतिहासिक जो सुधार हुए थे हमारे संविधान में, उस पर दो पार्ट में वीडियो बनाया था। उसमें मैंने आर्टिकल्स, अ, 70, 73, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से लेके 1909 के एक्ट तक पढ़ा चुका हूँ दो पार्ट में। polity के प्लेलिस्ट में वो भी मिल जाएगा, उससे जरूर देखिएगा क्योंकि उससे सवाल आते ही आते हैं। तो गवर्नर जनरल को वायसराय के पद में अठारह सौ अंठावन में बदला गया, ठीक है। और आपको क्या याद होगा, 1833 में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया, गवर्नर जनरल ऑफ किसके जगह पे? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के जगह पे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको कमेंट करके ये बताना है कि first governor general of India कौन था। चलिए, communal representation started by which act? सामुदायिक चुनाव किस एक्ट में आया? तो सामुदायिक चुनाव का के बारे में वर्णन 1909, 1919, 1935, 1861, कम्युनल रिप्रेजेंटेशन। और किसे फादर ऑफ कम्युनल रिप्रेजेंटेशन कहते हैं? तो बताइए, 1909 के एक्ट में ही आया है, मैं रिसेंट में ही पढ़ाया हूँ। तो अगर आपको ये सब नहीं पता है तो चूंकि ये एग्जाम में आपके आ चुका है इसलिए ध्यान रखना चाहिए। लॉर्ड मिंटो को फादर ऑफ कम्युनल रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, father of communalism Lord Minto को। All India service mentioned in, Akhil Bharatiya Seva का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो आर्टिकल 310, 300, 263, 262, 312। तो बताइए, ये है आर्टिकल 312 में। दो सौ बासठ में क्या है? तो इंटर स्टेट रिवर डिस्प्यूट के बारे में है और इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में आर्टिकल 263 में वर्णन है। मतलब कि इंटर स्टेट अंतर राज्यीय जो काउंसिल होता है, ठीक है, इसके बारे में 263 में और अंतर्राज्यीय जल विवाद के बारे में आर्टिकल 262 में। Ordinance making power of governor general is started in which act? देखिए ये आपको ध्यान से समझना पड़ेगा क्योंकि ये भले ही मैंने पढ़ा दिया है बट आपको ये मैंने ट्रिक से भी बताया था। Ordinance making power governor general का कब आया? तो मैंने क्या बताया था, पोर्टफोलियो और ऑर्डिनेंस 1861 में आया था। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो जरूर देखिए। 1861 में ये पोर्टफोलियो सिस्टम भी लाया गया था जिसमें जो भी गवर्नर जनरल के मेंबर्स होते हैं उनको अलग-अलग पोर्टफोलियो दी जाएंगे। पोर्टफोलियो का मतलब आप समझ रहे हैं, जो एक तरीके से मंत्रालय होता है उन्हें अलग से दे दिया जाने लगा, अनडिसाइडेड नहीं रहा, ठीक है। दूसरा जो है, एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि जो 1858 का एक्ट था उससे इसकी शुरुआत की थी लॉर्ड कैनिंग ने, लेकिन ये बढ़ा और मेन पावर में आया 1861 में। ऑर्डिनेंस क्या होता है, 6 महीने के अंदर में एक ऑर्डिनेंस जब पास होता है, अभी भी आपको देखते होंगे एक 4 सप्ताह, 6 सप्ताह या 4 सप्ताह की अवधि रहती है, I don't think right now but मैं देख के आपको बता दूंगा, ठीक है। उतने में ऑर्डिनेंस को पास करना पड़ता है पार्लियामेंट से। उसी तरीके से गवर्नर जनरल जो ऑर्डिनेंस लाते थे उसे 6 महीने के अंदर से पास करना पड़ता था। तो यही 1861 में इसको प्रावधान किया गया। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का पद किस साल आया? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बताइए, 1858, 61, 33 और 53। तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का जो पद है वो आता है कब? अठारह सौ अंठावन में। 15 मेंबर काउंसिल भी अठारह सौ अंठावन में ही बनता है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को हेल्प करने के लिए। अब एक खास चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो ये है कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और वायसराय, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और वायसराय का पद अठारह सौ अंठावन से शुरू होता है। उससे पहले क्या था? 1773 में बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। मैंने इसके बारे में बहुत अच्छे से बताया है, तो ये दोनों चीज़ें याद रखिएगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर वाले सिस्टम को कहते हैं double government. There is a much difference between double government and dual government. I hope you will understanding. And, uh, एक चीज़ तो आप ध्यान रखो, अब इसका जो थर्ड पार्ट आएगा उससे सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, तो तीनों पार्ट बहुत ईजी लैंग्वेज में मैंने ट्रिक से बताया भी है, आप याद कर सकते हो। Open competition for civil services is started in year, civil service के लिए ओपन कंपटीशन किस साल आया, तो बताइए राइट आंसर। 1853, 1833, 1861, 1892, तो ये आया 1853 में, ठीक है। 1853 में सिविल सर्विसेज आया है और सबसे पहले जो है सत्येंद्र नाथ टैगोर ने सिविल सर्विस एग्जाम पास किया था, तो आपको ये याद होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन वो है मैक्सिमम नंबर इन लोकसभा, सबसे ज़्यादा लोकसभा के सदस्य किस राज्य से हैं? ये आप राज्य जो है वो राज्य कौन है, और ये एग्जाम में आ चुका है आपके, तो वो है कौन सा? उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल। तो बताइए, ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में 80 सीटें हैं लोकसभा की और सबसे ज़्यादा राज्यसभा की सीटें भी उत्तर प्रदेश से ही हैं। उसके बाद महाराष्ट्र आता है 48, उसके बाद बे-, वेस्ट बंगाल, फिर बिहार, बिहार में 40 सीटें हैं, ठीक है। तो आपको ये प्लीज़ ये सब याद रखिएगा क्योंकि ये पूछा जाता है और लोकसभा चूँकि चुनाव हुआ है दोस्तों इसलिए ये पूछा ही जाता है। कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगता है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, ठीक है। Max minimum age in election in Lok Sabha, Lok Sabha के चुनाव में न्यूनतम उम्र क्या होती है बताइए? 25 साल, 20 साल, 30 साल या 35 साल? तो ये होती है 25 ईयर्स। राज्यसभा में इलेक्शन के लिए 30 साल, ठीक है। और आपको कमेंट करके ये बताना है राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा क्या है। लोकसभा में कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? कम से कम की बात हो रही है लोकसभा में, सत्र मतलब session, how much minimum session should be called in the Lok Sabha in a year. तो मिनिमम जो होते हैं वो होते हैं 2। देखिए अभी तो वर्तमान में सेशन जितने भी आए बट मिनिमम 2 होने चाहिए और 2 सेशन के बीच में एटलीस्ट छः सात छः महीने का गैप होना चाहिए, मतलब एक साल में 2 होगा ही होगा हर हाल में। Which constitutional amendment act made the ministerial advice binding on the president? किस संविधान संशोधन द्वारा मंत्रिमंडल का सुझाव राष्ट्रपति पर बाध्य किया जाता है? ये किसी संविधान संशोधन में आया था, इसको आपको बताना है, बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और ये पूछा भी जाता है। Forty second, forty four, forty eight and seventy one. तो बताइए राइट आंसर। मैं देखता हूँ इसमें मैक्सिमम लोगों का गलत होगा, 90% लोगों का ये गलत हो जाएगा। तो आप बताइए इसका राइट आंसर होगा फोर्टी सेकेंड प्लस फोर्टी फोर। इस दोनों अमेंडमेंट में राष्ट्रपति को ये बाध्य किया गया कि वो मंत्रिमंडल का सुझाव माने, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है, और यहाँ इसलिए मैंने बोथ नहीं लिखा क्योंकि अगर आपके ऑप्शन में सिर्फ 42 होगा तो 42 होगा, 44 होगा तो 44 होगा, बट मेनली देखिए इसके बारे में मेन प्रोविजन 42 में ही यह हुआ है, लेकिन 44 में फिर जो है संविधान, वो जो 42 में संविधान संशोधन हुए थे उसको फिर 44 में कुछ सुधारा गया, और इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया भी है, आप जाके देखेंगे polity में तो वो मिल जाएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा बाध्य करने की कोशिश की गई थी 42 में, लेकिन 44 में उसे हल्का किया गया, ठीक है।
अब क्या है, अभी प्रोविजन ये है कि राष्ट्रपति एक बार उसे वापस भेज सकते हैं, दोबारा अगर मंत्रिमंडल ने कह दिया कि नहीं ये सही है आपको इसी पे साइन करना होगा, तो राष्ट्रपति बाध्य हैं। पहले क्या था कि एक ही दफ़ा में राष्ट्रपति को साइन करना था। नेक्स्ट है the spirit of laws book written by, तो ये किसके द्वारा लिखा गया है? स्पिरिट ऑफ लॉज जो है ये मॉन्टेस्क्यू ने लिखा था और इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे लॉ के थ्योरी दिए हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम के और कई सारे फेडरल गवर्नमेंट, बहुत सारे, ये एक ब्रिटिश, ब्रिटिश नहीं, ये एक जूरिस्ट थे और इनकी बहुत सारी किताबें हैं, बट ये किताब आपको याद रखनी है, बहुत ज़्यादा फेमस है, द स्पिरिट ऑफ लॉज। और आपको पता है लॉ से रिलेटेड पुस्तकों का एक लिस्ट मैंने बहुत ही बेहतरीन वीडियो बनाया था जिसमें लॉ के जितने भी पुस्तक हैं वीडियोस में अवेलेबल हैं, आप उस सबको नोट कर लें। उसका PDF भी मैं टेलीग्राम पे शेयर कर चुका हूं, तो आप देखेंगे तो आपको वहां से मिल जाएगा। नेक्स्ट है parliamentary system mentioned in which article. Parliamentary system जो है वो किस आर्टिकल में मेंशन है बताइए? आर्टिकल 74, 75, दोनों या फिर 163। तो बताइए इसका राइट आंसर होगा आर्टिकल 74 और 75 दोनों में। देखिए क्या है, आर्टिकल 74 में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बात की गई है जो कि राष्ट्रपति के सुझाव के लिए होते हैं। आर्टिकल 75 में प्रधानमंत्री और उनके पावर, बहुत सारे बेहतरीन पार्लियामेंट्री फीचर, ये सब आर्टिकल 75 में बात की गई हैं। तो दोनों में पार्लियामेंट्री सिस्टम है, ठीक है, ये भी मैक्सिमम लोगों का गलत होगा। और ये चूंकि सेंटर के बारे में 74 75, और मैंने बताया था 89 का फॉर्मूला कि आर्टिकल कैसे निकालेंगे स्टेट का सेम रिलेशन में, तो इसमें आप 89 जोड़ेंगे तो 163 जो है स्टेट पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में आता है, ठीक है दोस्तों। तो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर 163 और 64 जो होगा वो सीएम के बारे में वर्णित है। तो ये आप लोग देखे होंगे तो जानते होंगे, अदरवाइज कोई बात नहीं। Who is the de facto ruler of government, वास्तविक सरकार का शासन कौन होता है? De facto and de jure आपको पता ही होगा। डी ज्योर होता है जो एक तरीके से टिटुलर हेड कहते हैं, टिटुलर हेड मतलब कि मुंह बोला कह सकते हैं उसे, in the other sense de jure मतलब होता है वास्तविक नहीं, someone who has not the real power. और डी फैक्टो होता है जिसके पास रियल पावर है। तो हमारे सिस्टम में रियल पावर होता है पीएम के हाथ में, और राष्ट्रपति जो होते हैं डी ज्योर रूलर होते हैं। नेक्स्ट है, उसी तरीके से स्टेट में बात करेंगे तो गवर्नर और सीएम का भी रिलेशन है। Which of the following is not the feature of parliamentary system, तो बताइए इसका right answer. Majority party rule, collective responsibility, double membership, separation of power. इस क्वेश्चन का हिंदी मीनिंग मैं आपको बता दूं, इसमें से कौन जो है पार्लियामेंट्री सिस्टम का फीचर नहीं है, तो ये तीनों हैं, but separation of power clearly mentioned होता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम में। राष्ट्रपति, राष्ट्रपति एक तरीके से अध्यक्षात्मक शासन उसे कहते हैं, अध्यक्षात्मक शासन हिंदी में, और पार्लियामेंट्री का तो आप जान ही रहे हैं, पार्लियामेंट्री सिस्टम कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज मैंने 25 क्वेश्चन रखे हैं। Which of the following feature of federal constitution, संघीय व्यवस्था की कौन सी प्रमुखता है? Dual polity, written constitution, division of power. तो संघीय व्यवस्था की जो बात की गई है इसमें सारे ये जितने भी आपको दिख रहे हैं सबके सब इसमें आते हैं। संघीय व्यवस्था मतलब, और आपको ये बताना है अगर आपको पता है कि India is a federation of the states और अ यूनियन ऑफ स्टेट्स, क्या सही है दोनों में, यूनियन ऑफ स्टेट या फिर federation of state. Rajamannar committee is created for, Rajamannar committee किसके लिए बनाई गई थी? तो centre state relation, river dispute, administrative reform committee, none. तो ये जो राइट आंसर होगा सेंटर स्टेट रिलेशन है। सेंटर स्टेट रिलेशन से पूछी कमीशन भी रिलेटेड है, पूछी कमीशन, राजमन्नार कमेटी और सरकारिया कमीशन, ठीक है, ये तीनों जो है राज्य और केंद्र के रिलेशन के बारे में है। तो दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं, मेरे इस चैनल पे अलग-अलग प्लेलिस्ट बने हुए हैं, जनरल साइंस के, polity के, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, सब प्लेलिस्ट आप विजिट करें और सबकी PRACTICE SET चल रही है। और अभी एक मैंने शेड्यूल भी जारी किया है PRACTICE SET का, उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। PRACTICE SET की एक टाइमिंग है और सब लोग जब वो जान जाते हैं तो PRACTICE SET शुरू किया जाएगा। मिक्स टाइमिंग 10 बजे शुरू की जाती है, ठीक है। सारे सब्जेक्ट से उसमें 60 क्वेश्चन रहेंगे, अभी आया नहीं है बट वो आएगा जल्द ही, ठीक है। इसलिए आप लोग वेल प्रिपेयर रहें। मैंने प्रिपरेशन के लिए आपको ये वक्त दिया है कि आप तैयार रहें ताकि आपकी गलती ज़्यादा ना हो, एग्जाम में बहुत ज़्यादा दिन नहीं है। Finance commission is mentioned in which article? Finance commission वित्त कमीशन, वित्त आयोग किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये वर्णित है किसमें बताइए? ये वर्णित है आर्टिकल 280 में। 312 में क्या है? अखिल भारतीय सिविल सर्विस। 330 के बारे में मैंने पहले बताया था, एस सी एस टी का लोकसभा में रिजर्वेशन। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? आपके लिए आज का सवाल है, आपको ये कमेंट करके बताना है। मैंने यहाँ हाईली मेंशन किया। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? इलेक्शन कमीशन मेंशन्ड किस आर्टिकल में इलेक्शन कमीशन की बात की गई है? आर्टिकल 314, 324, 300, 220 और 280। तो बताइए इसका राइट आंसर। तो ये है आर्टिकल 324। 324 से 329 तक जो भी इलेक्शन कमीशन के पावर हैं, उनके डिस्ट्रीब्यूशन हैं, उनके कार्यक्षेत्र हैं, उनके फंक्शन हैं, चुनाव आयुक्त कितने होने चाहिए, सबके बारे में डिटेल में वर्णन किया गया है। दोस्तों I hope आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा और जितने भी इंपॉर्टेंट सुझाव हैं मुझे जरूर, मुझे ज़रूर दीजिए और मैं आपका welcome करता हूं। Thank you so much for watching till the last. Bye bye.